आपका मन एक दर्पण की तरह है, इसमें सब कुछ प्रतिबिंबित हो रहा है। आप इसे और इसे देख सकते हैं, लेकिन आप इसे नहीं देख सकते, क्योंकि ये दर्पण के पीछे है। आपको एक आसान काम करना चाहिए। कुछ ही दिनों में आप दर्पण के दूसरी तरफ़ होंगे।
मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि क्या आप अपने भीतर दिव्यता का कोई अनुभव बता सकते हैं?
It's like this.
ये ये हर किसी के अनुभव में इसलिए नहीं आया है क्योंकि हर कोई कुछ ना कुछ मानकर बैठा है। इकलौता काम जो मैंने अपने साथ किया है, वो ये कि मैं अशिक्षित रहा। जैसा मैं शिशु अवस्था में था, वैसा ही मैं अपने मन में आज भी हूँ। यहाँ कुछ नहीं है। उस मायने में अशिक्षित रहना आसान नहीं है, क्योंकि जन्म के पहले दिन से ही आपके माता पिता आपके शिक्षक, हर आदमी,
Pandit, mullah, priest, everybody is trying to teach you something that's not worked in their life.
पंडित, मुल्ला, पुजारी, हर कोई आपको कुछ ना कुछ सिखाने की कोशिश करता है, जो खुद उनके जीवन में कारगर नहीं हुआ है।
Yes.
हाँ ये जांचना बहुत आसान है कि ये उनके जीवन में कारगर हुआ है या नहीं। मान लीजिए आपके घर में एक बच्चा है, तीन, चार, पांच साल का। आप और बच्चे में से कौन ज़्यादा खुश है? तो जीवन के लिए सलाहकार किसे होना चाहिए? दुखियों को या खुश मिजाज को? तो अगर आप उन लोगों को देखें जो आपको हर तरह की सलाह और शिक्षा दे रहे हैं तो पहले उनके चेहरों को देखें। उनकी बातों को मत सुनें। अगर वो वाकई आनंदित हैं, तभी आपको उनकी बातें सुननी चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि वो इतने आनंदित कैसे हुए। अगर वो दुखी हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कितनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। ये कमबख्त चीज़ें उनके लिए कारगर नहीं हुई हैं। तो मैंने अपने साथ सिर्फ़ यही किया कि मैं अशिक्षित रहा। इसका मतलब है कि अपने माता पिता से, परिवार से, धर्म से, संस्कृति से, किसी भी फिलॉसफी से, राजनीति से, आसपास हो रही चीज़ों से पहचान न जोड़ना। आप शामिल हो सकते हैं, लेकिन आपने पहचान नहीं जोड़ी है। अगर आप पहचान नहीं जोड़ते तो यह स्वाभाविक है कि आपकी बुद्धि भीतर की ओर मुड़ेगी और इसे खोजना चाहेगी। लेकिन चूँकि हमारे पास पहले से ही निष्कर्ष हैं, हम बेशक जानते हैं कि भगवान कहाँ हैं, उनका नाम जानते हैं, उनकी पत्नी का नाम, उनके कितने बच्चे हैं, उनका जन्मदिन जानते हैं, उन्हें अपने जन्मदिन पर क्या पसंद है, ये एक गंभीर समस्या है। लेकिन आप अपने बारे में कुछ नहीं जानते। जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा, सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज जिसका आप अनुभव कर सकते हैं वो ये जीवन है जो आपके भीतर घटित हो रहा है। यहाँ जो हो रहा है उसे आप अनुभव नहीं कर सकते। जो यहाँ होता है सिर्फ उसे आप अनुभव कर सकते हैं। अगर आप इसे देखते हैं तो आप इसे सिर्फ वैसा देखते हैं जैसा ही आपके मन में दिखता है, है ना? इसे जानने का कोई और तरीका है ही नहीं। लेकिन मान्यताएँ आपको इससे बाहर निकलने का एक रास्ता देती हैं। अगर आप किसी चीज पर विश्वास न करें, न ही किसी चीज पर अविश्वास करें, तो स्वाभाविक रूप से हर इंसान अंदर की ओर मुड़ गया होता। चूँकि वो कुछ मानते हैं इसलिए स्वर्ग की ओर देख रहे हैं। अगर आप ये निष्कर्ष न रखें तो मानव बुद्धि की प्रकृति ऐसी है कि वो स्वाभाविक रूप से समझेगी कि आपके अनुभव का केंद्र आपके भीतर है। अगर आप अभी जिस तरह से आप दुनिया को देख रहे हैं, आपका मन एक दर्पण की तरह है, इसमें सब कुछ प्रतिबिंबित हो रहा है। आप इसे यहाँ नहीं देख रहे हैं, आप इसे अपने भीतर देख रहे हैं। तो ये दर्पण आपको सब कुछ दिखा रहा है। ये मत मानिए कि ये एक समतल दर्पण है, कई विकृतियाँ हैं, लेकिन फिर भी ये चीजें दिखा रहा है। लेकिन कभी आपको ये नहीं दिखाता कि आप कौन हैं। आप इसे देख सकते हैं, इसे और उसे और उसे और उसे, लेकिन आप इसे नहीं देख पाते क्योंकि ये दर्पण के पीछे है। आपको एक आसान काम करना चाहिए। मुझे नहीं पता कि आप करेंगे या नहीं, लेकिन आपको करके देखना चाहिए। अगर आप ध्यान देते हैं, अभी आप बैठे हुए हैं और दो घंटे तक बैठे रहने से ऐसे ऐसे हो रहे हैं, जब आप खड़े होते हैं तो आपके अंदर कुछ सुखद अनुभूति फैलती है। मांसपेशियों का आराम नहीं, अगर गौर करें तो कोई ज्यादा गहरी अनुभूति, एक खास प्रसन्नता होती है। या आप लंबे समय से खड़े हैं, आप बैठ जाते हैं, कुछ सुखद अनुभूति होती है। या मान लीजिए कि आपको प्यास लगी है, आप एक ग्लास पानी पीते हैं। सिर्फ पानी की ठंडक नहीं, प्यास का बुझना नहीं, बल्कि कहीं गहरे में एक सुखद अनुभूति होती है। पूरे दिन के बाद आप अपने बिस्तर पर लेटते हैं, आप देखेंगे कि आपके अंदर कुछ सुखद अनुभूति आती है। आप सुबह उठते हैं, आपके अंदर एक सुखद अनुभूति आती है। चूँकि आप लगातार, जैसा मैंने कहा, मानसिक दस्त की स्थिति में हैं, आप बिल्कुल ध्यान नहीं देते। मैं कह रहा हूँ थोड़ा ध्यान दीजिए। आज जब आप डिनर के लिए घर जाएँ, जहाँ भी आप जाएँ, आप एक युवा लड़की हैं तो मैं इसे आप पर छोड़ता हूँ।
आप जहाँ भी डिनर के लिए जाएँ, तब तक ना खाएँ जब तक आपको वाकई भूख न लगी हो। फिर खाना आता है, इंतजार करें। अब आप वाकई खाना चाहती हैं, बस दो मिनट और रुकें। बस खाने को देखें, थोड़ा रुकें, फिर धीरे धीरे खाएँ। जब खाना आपके अंदर जाएगा तो आप देखेंगे कि पूरा शरीर एक खास तरीके से रिस्पॉन्ड करता है। आपके अंदर एक सुखद अनुभूति फैलती है। आप इस पर ध्यान देते रहें। अभी ऐसा नहीं है कि आप इस बारे में पूरी तरह से अनजान हैं, लेकिन आमतौर पर ज्यादातर लोग इस सुखद अनुभूति के साथ दो तीन सेकंड से ज्यादा नहीं रह पाते। मान लीजिए आप वहां 12 से 15 सेकंड तक रहने में कामयाब हो जाते हैं। कुछ ही दिनों में आप दर्पण के दूसरी तरफ होंगी और मुझसे ये सवाल नहीं पूछेंगी। आप जान लेंगी कि परम चैतन्य के साथ जीने का क्या मतलब होता है। अभी आप दर्पण हैं, गलत साइड पर जी रहे हैं, अनेक छवियां देख रहे हैं, एक कलाइडोस्कोप चल रहा है, लेकिन आप खुद को या अपने अस्तित्व की प्रकृति को कभी नहीं देख पाएंगे।
The processes of ecstasy were never written down. It is only in the presence of a certain being those things happen.
The yogis have many ways of doing it. Certain nadis in the system that if you activate them, you will be ecstatic.
If this humanity overflows, then divinity will come in search of you.